Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे कल का मार्केट कैसा रह सकता है, कल क्या मार्केट में गैप अप ओपनिंग हो सकती है, मार्केट का ट्रेंड क्या है, सभी चीजें बताऊँगा। बहुत सारे स्टॉक में न्यूज है एंड डेफिनेटली आप लोगों की क्वेरीज, ठीक है, ये सभी चीजें बताऊँगा, वीडियो को एंड तक देखेगा। एंड देखो आज दो वीडियो ऑलरेडी मैंने रख दिया है, मार्केट कितना और फॉल कर सकता है ये मैंने आपको पूरा सिनेरियो बताने की कोशिश की है, ठीक है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं क्या पैनिक करना चाहिए कि नहीं, और मार्केट में अगर बेस बना तो कहां पे बनेगा। मैं बात करूं पोजिशनल की, पोजिशनल बेस निफ्टी का एंड मिड कैप्स का डेफिनेटली। और सोनी जी मर्जर की न्यूज आई है कि कैंसिल हो सकती है मर्जर, तो ये अलग से एक वीडियो बनाए, आप जाके चेकआउट कर लेना। क्लियर? अब मुद्दे पे आ जाते हैं। निफ्टी देखो कल क्या हो सकता है, शॉर्ट एंड सिंपल में कल मार्केट गैप अप बता रहा है। देखो अगर बात करने जाए तो 63 पॉइंट्स का गैप अप है। हालांकि जनरली जो market gap up gap down open होता है वो एडजस्ट निफ्टी फॉलो नहीं करता, ठीक है। एडजस्ट निफ्टी में गैप अप बता रहा है तो मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाते हैं, एंड अगर मार्केट में एडजस्ट निफ्टी गैप डाउन होता था यानी कि गिफ्ट निफ्टी, तो मार्केट गैप अप ओपन हो जाते हैं। तो हम लोग ज्यादा फोकस नहीं कर सकते, लेकिन चांसेस है कि कल मार्केट गैप अप ओपन हो सकते हैं। उसका रीजन है कि नैस्डैक पॉजिटिव है वन परसेंट, यानी कि कल IT stock में तेजी आ सकती है, ठीक है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में मार्केट में मुझे लगता है कि मार्केट एक बेस बना सकता है। तो इक्कीस पांच सौ एक सपोर्ट है। अगर मान लो आज का लो टूटा गैप अप ओपन होने के बाद या स्टेबल ओपन होने के बाद, तो मार्केट एक twenty one thousand four sixty and four forty तक जा सकता है, अगर stable and gap up open हुआ तो, ठीक है। अगर गया तो मैं लेवल ब्रेक की बात करूं, अगर मान लो गैप अप ओपन हो गया तो आज का लो टूटा तो फिर आप ये समझो twenty one four forty, four twenty, माफ कीजिए फोर सिक्सटी आ सकता है। एंड अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो टी पैटर्न बना सकते हैं, ये बात ध्यान में रख लेना, क्योंकि मार्केट ओवरसोल्ड है। आई बात समझ में? शॉर्ट एंड सिंपल में आपको स्ट्रेटजी फोकस करनी है, निफ्टी के लेवल्स फोकस करने हैं, ठीक है। मार्केट काफी ओवरसोल्ड है, मैंने ऑप्शन चेन डेटा देखा है और ज्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है कल के लिए, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट आ जाता है। देखो एफआई की खरीदारी है, इसमें एक बल्क डील भी आती हुई दिखाई दी है, तो देखते हैं यहाँ पे बाकी एफआई की खरीदारी है। ओके, अब देखो समझो बात को, हम लोग काफी देखो पार्ट टू इंपॉर्टेंट क्यों होता है, क्योंकि हम लोग पूरे दिन के एनालिसिस करते हैं, कल क्या न्यूज की वजह से इंपैक्ट होगा एंड आप लोगों की क्वेरीज, ठीक है। तो देखते रहेगा वीडियो एंड तक। अब देखो टाटा मोटर्स में एक अपडेट आई है कि यहाँ पे जेएलआर की अपडेट्स आती हुई दिखाई दी है, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव है, 27% से यहाँ पे होलसेल बिक्री बढ़ी है जेएलआर की, अच्छी बात है, ठीक है। एंड डेफिनेटली ऑर्डर बुक काफी स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है, ये भी आप फोकस कर सकते हैं। तो टाटा मोटर्स की बात करने जाए, स्टॉक कहां पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है, तो देखो ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस फेस करा है 800 के ऊपर। जैसे ही 800 को ब्रेक किया ये स्टॉक फिर वापस एक ब्लू स्काई जोन में 900 तक जाता हुआ दिखाई दे सकते हैं। तो आपको क्या करना है, मान लो अगर आपने लेके रखा है तो अभी आपका जो सपोर्ट होना चाहिए 750 का होना चाहिए, एंड मान लो ये 800 को ब्रेक कर लेता है, 800 805 को ब्रेक कर लेता है, फिर आपका सपोर्ट हो जाना चाहिए 785 का, ठीक है। तो अगर वो लेवल ब्रेक करता है फिर आपको यहाँ पे एग्जिट का सोचना चाहिए। अभी के लिए मार्केट में स्टॉक्स न्यूज पॉजिटिव है तो पैनिक नहीं करना चाहिए।
ओके, अब ध्यान से समझना। मामा अर्थ में आज ब्लॉक डील होती हुई दिखाई दी, वीसी फंड्स ने स्टॉक को बेचा है वाया ब्लॉक बल्क डील के जरिए। ये न्यूज थोड़ी सी नेगेटिव है, लेकिन भाई किसी ने खरीदा है तो आज स्टॉक भाई बूम बूम करता हुआ दिखाई दिया, ठीक है, बूम बूम यानी कि अपसाइड जाता हुआ दिखाई दिया। तो आप डेफिनेटली रडार पे रख सकते हैं कि देखो होनासा कंज्यूमर यानी कि मामा अर्थ का स्टॉक, मैंने आपको बताया था कि जेफरीज की कुछ रिपोर्ट थी if I am not wrong, ठीक है, और उन्होंने रिपोर्ट ये थी कि 500 तक जा सकता है। तो रिपोर्ट यहाँ पे ही थी, स्टॉक यहाँ से सीधा 480 तक गया, वन वे फॉल हुआ, लेकिन बाद में सीढ़ियां बना के भागता हुआ दिखाई दिया। तो भाई ये जेफरीज का दम है और मैंने क्लियर बताया था कि ये 500 जाएगा, ठीक है। और आप देखोगे 490 टेस्ट हो चुका है और बहुत जल्द ये 500 टेस्ट करने वाला है। क्लियर? तो ये बात हमेशा आपको ध्यान में रखनी चाहिए। हालांकि लॉन्ग टर्म के लिए है तो भाई मैं तो ना बोलूंगा, काफी रिस्की है, लेकिन मार्केट में लोग अगर आते हैं, ठीक है, भाई बोलते हैं ना कचरे को भी ऊपर लेके जाते हैं, तो भाई बड़े प्लेयर्स का दम है ये सभी चीजें, ठीक है। बड़े प्लेयर्स से याद है आपको थोड़ा फोकस करना है आशीष सर के स्टॉक को। आशीष सर बहुत बड़े एक इंडियन मार्केट में इन्वेस्टर्स है, जैसे कि राकेश झुनझुनवाला सर, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, एक एसएमई स्टॉक को ध्यान से सुनना, एसएमई, ठीक है, आप एकदम छोटा स्टॉक यहाँ पे इन्होंने 2.3% का स्टेक बाय किया है, वो भी बहुत बड़ा वाला। आप देखोगे ये कंपनी वीएफएक्स है, ठीक है, और आई थिंक सो चेन्नई की है, यस चेन्नई की कंपनी है। और ये स्टॉक के अंदर खरीदारी करने के बाद स्टॉक बूम करता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कहाँ पे गया स्टॉक, ये वाला बेसिक फ्लाई स्टूडियो, ठीक है। अब देखो मैंने इनकी वेबसाइट ओपन करके रखी थी, if I am not wrong मैंने वेबसाइट ओपन की थी, यस मैंने वेबसाइट ओपन की थी। देखो मैंने इसकी पूरी डिटेल जन्म कुंडली निकाल दी है वेबसाइट की, आप देख सकते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं पता है, वीएफएक्स बनाते हैं। और आ, ये कंपनी का देखो कि कौन सी कौन सी मूवी का वीएफएक्स बनाया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे थॉर, फिर एक्सटिंक्शन, I am sure आप लोगों ने सभी मूवीज के नाम सुने होंगे, एंड एवेंजर्स, ठीक है, और आई थिंक ये जॉन विक है। तो देखो बहुत सारी मूवीज के यहाँ पे वीएफएक्स बनाई है, बहुत अच्छी कंपनी है। मैंने फाइनेंशियल चेक किया है, कंपनी वर्चुअली डेट फ्री है, सॉलिड है, इसको आप लोगों को रडार पे जरूर रखना चाहिए, ठीक है। मेरे पास अगर फंड्स बचे होंगे तो मैं सोचूंगा इसको एक साल के लिए होल्ड करने की, ठीक है। आप अपनी डेफिनेटली एनालिसिस कर सकते हैं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले सकते हैं, लेकिन मुझे ये थोड़ा बंदा स्ट्रांग लग रहा है, ठीक है। तो मैं सोचूंगा अगर यहाँ पे बजट में होता है, हालांकि मैंने इसकी लॉट साइज नहीं देखी है, लेकिन अगर हुआ फंड्स फ्री हुआ तो मैं इसको सोचूंगा जरूर एक बार के लिए। मुझे थोड़ा दम दिखाई देता है कंपनी के फाइनेंशियल्स में। क्लियर? तो ये स्टॉक को रडार पे आप लोगों को भी जरूर रखना चाहिए एक बार के लिए। हालांकि देखो शॉर्ट टर्म के लिए मत सोचना, सीरियस नोट पे अगर वॉलेटाइल होगा तो भाई आप आंख बाहर निकलेगी आप लोगों की, ठीक है। थोड़ा बात फोकस कीजिएगा, आपको पैनिक हो सकता है सीरियस नोट पे।
ओके, अब देखो लक्षद्वीप, I am sure मुझे एक सर ने क्वेश्चन पूछा था कि सर अभी जो लक्षद्वीप का न्यूज आ रही है कि मोदी जी यहाँ पे लक्षद्वीप पे गए हैं, मालदीव का प्रॉब्लम चल रहा है, उन लोगों ने कोई गलत टिप्पणी कर दी है, लोग यहाँ पे लक्षद्वीप को ज्यादा फोकस करें, टूरिज्म पे ज्यादा फोकस करें लक्षद्वीप के, तो कौन सा स्टॉक बेनिफिट हो सकते हैं? तो भाई पब्लिक ने निकाल दिया है, ठीक है, इन्वेस्टर्स ने निकाल दिया है। कौन सा स्टॉक है? तो के प्रावेग करके स्टॉक है, ठीक है, स्मॉल कैप स्टॉक है जो लक्षद्वीप के अंदर उनके रिजॉर्ट्स है, ठीक है, आप बोल सकते हैं होटल रिजॉर्ट्स, लग्जरी रिजॉर्ट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसकी वजह से ये बंदे को बहुत ज्यादा बेनिफिट मिल सकता है क्योंकि वहां पे टूरिज्म बढ़ सकता है, तो ये बंदा अच्छा खासा प्रॉफिट करता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। क्लियर? ओके, अब देखो पॉइंट ये आ जाता है कि मान लो ये हवा है एक दिन के लिए, अगर मान लो ये एक दिन की हवा है तो भाई ये स्टॉक टेम्पररी जाके फॉल कर लेगा। लेकिन अगर ये पोजिशनल हवा है, यानी कि इन्वेस्टर सच में जाना चाहते हैं, मतलब लोग सच में लक्षद्वीप जाना चाहते हैं, तो फिर ये अच्छी बैट हो सकती है। तो स्टॉक अगर आप देखोगे बंदा काफी अच्छा बूम बूम कर रहा है। स्टॉक एक टाइम पे छह रुपए पे था 2020 पे, आज एक हजार पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है। तो बंदा दम है, आप अपनी एनालिसिस कीजिएगा। मैंने हालांकि की नहीं है, काफी ओवरवैल्यू लग रहा है तो मुझे डिटेल में करनी पड़ेगी, लेकिन स्टॉक ये भी आप लोगों को रडार पे रखना चाहिए। चांसेस तो है कि ये मूव करे थोड़ा बहुत और अपसाइड वॉल्यूम्स जैसे आ रहे हैं, मुझे लगता है कि ये बंदा फॉल नहीं करेगा इतना जल्दी, ठीक है, मतलब करेगा तो छोटा मोटा फॉल करेगा। ओके, अब देखो आखिरी न्यूज बची है, if I am not wrong आखिरी दो न्यूज बची है। भारत फोर्ज, ध्यान से सुनना, इन लोगों ने यहाँ पे अपडेट किया है भारत फोर्ज ने कि यहाँ पे कंपनी अपना डिफेंस रेवेन्यू बढ़ाती हुई दिखाई दे सकती है करीब बीस हजार crore if I am not wrong आने वाले दो साल के अंदर। तो कंपनी अपना बिजनेस अपडेट करी है। तो देखो मैंने जनरली आप लोगों को बताया है कि अगर कोई कंपनी अपना फ्यूचर ग्रोथ बताती है कि हम लोग सॉलिड ग्रो करने वाले हैं, ऐसा करने वाले हैं, वैसा करने वाले हैं, तो भाई बंदा और भी ज़्यादा अच्छा मोमेंटम कर सकता है। तो अगर इनका ग्रोथ अच्छा हुआ तो ये स्टॉक अपने आप बता देगा कि मैं और ऊपर जाने वाला हूँ। तो स्टॉक को रडार पे रखिएगा। स्टॉक तेरह सौ का लेवल ब्रेक करेगा तो मुझे लगता है क्लोजिंग बेसिस पे, ध्यान से सुनना, क्लोजिंग बेसिस पे, यानी कि मार्केट क्लोज होने पे तेरह सौ के ऊपर क्लोज हो तो चांसेस है और अच्छा मूव करे। और अगर आप कोई डिस्कस करना चाहते हैं तो मुझे लगता है एक सर ने पूछा था मुझे क्वेरी, हालांकि मुझे नाम याद नहीं है, लेकिन I am sure अगर आप हमारे वीडियो देखते होंगे तो याद होगा कि आपने पूछा था कि कौन सा डिफेंस स्टॉक आपको पसंद आ रहा है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक भारत फोर्ज वाला आपको जरूर रडार पे रखना चाहिए। ये बंदा में मोमेंटम अच्छी है, लॉन्ग टर्म के लिए भी अच्छा एक कैंडिडेट बनता हुआ आप लोगों को दिखाई दे सकता है भारत फोर्ज का। एंड देखो आखिरी मुझे आईपीओ के बारे में भी बहुत पूछा गया अभी के लिए रिसेंटली, यहाँ पे काफी लोगों ने पूछा था, देखो यहाँ पे, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसकी ग्रे मार्केट प्रीमियम चालीस रुपए थी, अभी घट के बीस रुपए के आसपास कुछ हुई है। एंड एंकर बुक अभी यहाँ पे देखोगे तो किसी ने फोर फोर्टी एट करोड़ के शेयर्स यहाँ पे एंकर बुक के ज़रिए खरीदे हैं, ज्योति सीएनसी ऑटोमेशंस, ठीक है। तो मुझे अभी थोड़ा रिस्की लगता है, स्टिल मुझे ये रिस्की लगता है, कल ओपन होने वाला है। तो एक बार इसका देखो, अगर सीरियस नोट पे आपको इन्वेस्ट करना है लिस्टिंग गेन के लिए, तो मैं आपको बोलूंगा कि सेकंड डे को, end of the day second, आपको फोकस करने के अगर सात से दस गुना ये ओवर सब्सक्राइब हो जाता है minimum seven to ten ten times, ठीक है, तो आपको ट्राई करना चाहिए एक बार के लिए। अगर ये नहीं होता seven to ten times second day, end of the day, ठीक है, end of the second day, तो आपको ये स्टॉक को अवॉइड कर देना चाहिए। वैसे भी ये स्टॉक में मुझे ज़्यादा दम अभी के लिए नहीं दिखाई दे रहा। तो मैं, मैं ज़्यादातर न्यूज़ मैंने कवर कर दिया, फटाफट आप लोगों की क्वेरीज ली जाती है। एक सर की क्वेरी थी टूरिज्म फाइनेंस के बारे में, हालांकि मैंने वीडियो में लिखा नहीं है, लेकिन सर ने मल्टीपल कमेंट्स की थी, तो सोचा कि भाई आपकी बात सर आंखों पे। तो देखो टूरिज्म फाइनेंस सर ने पूछा, उसकी क्वेश्चंस वैलिड है, ठीक है, कि क्या ये बेनिफिटेड हो सकता है अयोध्या के लिए। तो देखो मुझे स्टॉक में अगर देखो आप अगर सोच रहे हो तो बड़े प्लेयर आपसे पहले सोचेंगे, ठीक है, उन्होंने ऑलरेडी स्टॉक के अंदर एंट्री की थी, आप यहाँ पे देख सकते हैं अराउंड सेवेंटी पे। आज स्टॉक ने फिफ्टी टू हाई बनाए फोर्टी पे, वन फोर्टी पे, ऑलरेडी डबल हो चुका है। तो आपको अभी के लिए नहीं सोचना चाहिए स्टॉक को, ठीक है। स्टॉक में ऑलरेडी मुझे प्रॉफिट बुकिंग का सिनेरियो दिखाई देता है। लाइफ लॉन्ग इसमें स्टॉक का 150 पे 160 पे रेजिस्टेंस है, तो इसको अभी के लिए अवॉइड की कैटेगरी में रखो, इसको ज़्यादा भी रडार पे मत रखो, आप फंस सकते हैं, ठीक है। और काफ़ी स्लो स्टॉक है तो काफ़ी बड़ा फंस सकते हैं, तो बेटर है दूसरा कोई स्टॉक को देखो, ठीक है। गरवारे हाईटेक आप देखोगे तो ये स्टॉक भी ब्रेकआउट करता हुआ दिखाई दिया है, वो स्टॉक को देखो, क्या पता आपको ये बेनिफिटेड कर जाए, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि ये स्टॉक को आपको ज़्यादा भी फोकस करना चाहिए। ओके, उसके अलावा यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, आपको पैनिक नहीं करना चाहिए। देखो Trident का स्टॉक हम लोगों ने एज बॉटम आउट भी आप लोगों को बताया था, यहाँ पे एक बॉटम आउट सीरीज आपको मैंने समझाई थी कि भाई बॉटम आउट देखो यहाँ पे मिड कैप साइड बॉटम, ये स्टॉक आपको रडार पे रखनी चाहिए। उसमें Trident बताया था, Trident आप देखोगे आज दस बीस परसेंट की सर्किट मारी है, ठीक है। स्टॉक बूम करता हुआ दिखाई दिया, पचास तक ये स्टॉक गया है। अब ये स्टॉक ने मुझे लगता है कि अच्छा लेवल तोड़ दिया है। मेरे स्क्रीनर ने बताया कि स्टॉक पचास तक तो जा सकते हैं, तो पचास ऑलमोस्ट ये टेस्ट हो चुका है एंड एक बार के लिए फिफ्टी टू तक, फिफ्टी थ्री तक भी जा सकता है। तो हाँ, बस ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखिए अगर शॉर्ट टर्म का व्यू है। बाकी तो बंदा मुझे लगता है कि सेवेंटी को आराम से क्रॉस कर सकता है अभी, जिस तरह से भाग रहा है सेवेंटी को, मतलब फ्यूचर में छः आठ महीने नौ महीने शायद ये चांसेस से जा सकता है, तो इसको रडार पे आपको रखना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा टीएन पेट्रो के बारे में एक सर ने पूछा था, ठीक है, टीएन पेट्रो कवर कर दीजिए, ठीक है। चलिए, ठीक है, देखो Trident के बारे में मैंने आपको बता दिया, काफ़ी लोगों ने Trident के बारे में पूछा था, तो मैंने Trident के बारे में बता दिया है, ठीक है। टीएन पेट्रो देख लेते हैं एक बार। सी टीएन, देखो टीएन पेट्रो में सीरियसली मैंने स्टॉक को ये बहुत बार मैंने वॉच लिस्ट पे रखा था, मुझे ये स्टॉक इतना ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा, इतना वॉलेटाइल है, इतना मैनिपुलेटिव स्टॉक है, इसको अलग देखो अलग रडार पे रखो। आपको अगर केमिकल में ही जाना है तो दीपक नाइट्रेट मुझे लगता है ब्रेकआउट कर रहा है, दीपक नाइट्रेट को आपको ज़्यादा रडार पे रखना चाहिए। ये बंदा बहुत जल्द ब्रेकआउट करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो ये शायद अच्छा बूम कर सकता है, तो वो स्टॉक को रडार पे रखो, आप ज़्यादा बेनिफिट रहोगे। और इवन अगर मार्केट में क्रैश है तो मुझे नहीं लगता दीपक नाइट्रेट में ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। ये बड़े प्लेयर्स का मुझे लगता है बहुत बड़ा फेवरेट स्टॉक है, इवन पॉलीकैब, पॉलीकैब जैसे स्टॉक बड़े प्लेयर्स के फेवरेट होते हैं, लेकिन अभी के लिए मुझे ज़्यादा फेवरेट दीपक नाइट्रेट दिखाई देता है। हालांकि कैटेगरी अलग है, लेकिन दीपक नाइट्रेट ज़्यादा फे, फेवरेट लगता है बड़े प्लेयर्स का, तो मुझे नहीं लगता आपको पैनिक होना चाहिए और ब्रेकआउट मोड पे भी है, ठीक है। उसके अलावा इन्फोसिस में प्रॉफिट है, रिजल्ट के पहले बुक करो। देखो भाई लॉन्ग टर्म के लिए तो कोई इश्यूज नहीं है, बाकी आपको करना चाहते हैं कर सकते हैं। जिस तरह से आज नेस्डेक में मोमेंटम आई है, कल इन्फोसिस ऊपर जा सकते हैं, तो थोड़ा कर लेना अगर इंटरेस्टेड है सेफ्टी के लिए। अगर रिजल्ट की बात करना चाहे, आपकी जगह होता तो मैं रिजल्ट के बाद ही एंट्री करता, ठीक है। तो हाँ करना चाहते कर सकते हैं, ओके। इसके अलावा आखिरी दो न्यूज़ क्वेरीज बची है, न्यूरेका और एस्ट्रा माइक्रो, ठीक है। न्यूरेका देख लेते हैं। देखो on a serious note Nureca पूरा साइडवेज है और मुझे नहीं लगता इतना जल्दी भागेगा। इसका बेस बन चुका है, बॉटम बन चुका है और ये बस अब टाइम पास कर रहा है यहाँ से। इसका ब्रेकआउट 500 के ऊपर है, तो मुझे लगता है कि आपको एक बार एक्युमुलेशन अगर करना है किसी को आ, कम से कम एक साल के लिए, एक या सवा साल के लिए आपको एक्युमुलेशन करना है, तो न्यूरेका एक अच्छी बैट बन सकती है, अच्छा बॉटम आउट बन सकता है, जिसको रडार पे रखेगा, ठीक है। आप आप देखोगे आर एस ए फोर्टी हो चुका है मंथली चार्ट पे, काफ़ी टाइम स्पेंड कर चुका है, फंडामेंटली मैंने देखा है कंपनी, तो हाँ इसको रडार पे रखा जा सकता है, लेकिन टाइम पास करेगा, अभी के लिए कुछ नहीं करेगा। एंड एस्ट्रा माइक्रो, ठीक है, यहाँ पे काफ़ी सर की क्वेरी थी एस्ट्रा माइक्रो की, ठीक है। देखो यहाँ पे सर ने पूछा था तो भाई आपकी मल्टीपल क्वेरीज है, तो मिस कहाँ पे करे, ठीक है, तो कर लेते हैं। ओके, अब देखो एस्ट्रा माइक्रो स्टॉक बहुत सॉलिड है, ठीक है, लेकिन मुझे लगता है कि एक बार के लिए profit booking stock serious note पे कर सकता है। देखो स्टॉक में आप टेंशन मत लीजिएगा, अगर किसी के पास है फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड टेक्निकली भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे लगता है कि अगर एक बार डीप आता है 480 तक, जस्ट एग्जांपल अगर मार्केट में फॉल बॉल आया और ये आया, तो यहाँ पे एक बार आपको एवरेज का ज़रूर सोचना चाहिए। स्टॉक में सपोर्ट काफ़ी अच्छा है, ठीक है, और यहाँ से मोमेंटम मुझे लगता है फ्रेश स्टार्ट हुई थी, तो यहाँ पे अगर आता है तो एक बार के लिए सोचना जरूर चाहिए, वापस ही अच्छा मोमेंटम कर सकते हैं। तो हाँ बंदे में दम है, इसको ज़रूर रडार पे रखिए, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी, मिड टर्म के लिए भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है।
ठीक है, लेकिन शॉर्ट टर्म में शायद मे बी प्रॉफिट बुकिंग आए। क्लियर? तो मैं ज़्यादातर न्यूज़ कवर कर दी, होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में होगा। एंड टेलीग्राम में नहीं है, जाके जुड़ेगा, सर्च करना है माई stock market funda. यहाँ पे कुछ ब्रेकआउट स्टॉक्स बताता रहता हूँ, जैसे कि डिश टीवी फ्राइडे बताया था, आज आठ परसेंट गया, प्रॉफिट मिल गया भाई, बल्ले बल्ले, ठीक है। और बाकी ब्रेकआउट स्टॉक्स यहाँ पे हम लोग व्हाट्सएप में भी डिस्कस करते रहते हैं। आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं हमारे लिंक से, जीरोधा, एंजल, अपस्टॉक्स, किसी में भी एक में इसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में प्रोवाइड कर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।